जो कोई भी ये मेरी वीडियो देख रहा है, चाहे जहाँ भी देख रहा हो, यूट्यूब पे या Facebook पे या ट्विटर पे, तो प्लीज़ दो मिनट रुक करके मेरी बात सुने, क्योंकि हो सकता है इस Lockdown के पीरियड में आपके घर के भी कोई कोई सदस्य या दोस्त कहीं फंसे हो सकते हैं। ये मैं उन्हीं के बारे में बात कर रहा हूँ, उनको वहाँ से लाने के बारे में बात कर रहा हूँ, और ये ख़ास करके मैं Students के बारे में बात कर रहा हूँ। आज के ये जो Lockdown का पीरियड है, इस पीरियड में लगभग सभी की हालत एक ही जैसी है। किसी के पास कोई काम नहीं है करने को, और लगभग हर किसी की हालत उल्लू जैसी है, खास कर इंक्लूडिंग मी। मेरे आ, मतलब मेरे भी वही हालत है कि रात में जागना, जो काम करना है रात में करो, और दिन जो है काटने के लिए जो है लोग सो जाते हैं। तो मेरा भी कुछ ऐसा ही हाल है। तो ऐसा ही हुआ कि मैंने अपना वीडियो वगैरह बनाने का काम जो है रात में फ़िनिश किया, और मैं दिन में फ़जर के बाद जो है सोने के लिए जा ही रहा था अचानक से कि मुझे एक अननोन नंबर से कॉल आता है। एक्चुअली काफ़ी देर हो चुके थे फ़जर के बाद, मैं काफ़ी देर से कोशिश कर रहा था सोने की। तो दस बज के पचास मिनट पे अचानक से मुझे कॉल आता है दोबारा अननोन नंबर से, और मैं इग्नोर कर देता चूँकि मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही होती। तो फिर मुझे लगता है कि नहीं, कॉल बैक करना चाहिए। मेरा पता नहीं क्यों मेरा दिल किया वैसा, तो मैंने कॉल बैक किया तो सामने जो है मेरे एक दोस्त के फादर थे, और उन्होंने जो मुझे बात बताई वो सुन करके मेरी नींद उड़ गई उस वक्त ही। और मैंने सोचा कि जब तक मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा तब तक जाके सोऊंगा नहीं। एक्चुअली बात यह है कि उन्होंने मुझे बताया और उन्होंने मुझसे पूछा भी। मुझे अजीब अजीब बात है कि मुझे ये बात पता नहीं है, और मुझे बहुत अफसोस इस बात का इस बात की है कि आ, Kota के Kota में, राजस्थान के Kota शहर में बहुत सारे बच्चे जो दूसरे राज्य से पढ़ने के लिए गए हुए हैं वहाँ फंसे हुए हैं, मतलब कि वो घर नहीं आ पा रहे हैं। और Lockdown का पीरियड के बारे में आप अच्छी तरह जान रहे हैं कि ये कब ख़त्म होगा कोई नहीं जानता। और ऊपर से उन्होंने मुझे ये बताया कि बच्चे डिप्रेशन में जाने लगे हैं। और ऑलरेडी आप इस बात को जानते होंगे, अगर आप Kota के बारे में जानते होंगे थोड़ा बहुत तो, कि हर साल वहाँ से बच्चों के सुसाइड करने की ख़बरें आती रहती हैं कि बच्चे डिप्रेशन में आकर के, पढ़ाई के प्रेशर में आकर के, कि मेडिकल में, इंजीनियरिंग में मेरा सिलेक्शन होगा कि नहीं, घर से दूर रहने के प्रेशर में मेरे माँ बाप बहुत ज़्यादा पैसे खर्च कर रहे हैं, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ, मेरा क्या होगा, ये सोचकर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में वो लोग आकर के बहुत अक्सर सुसाइड की खबरें आती रहती हैं वहाँ से। तो अभी जो कंडीशन है, जैसा कि उन्होंने मुझे बताया कि बाकी दूसरे राज्यों से बिहार के अलावा, जैसे मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उसके बाद जो है झारखंड, बाकी दूसरे जो राज्यों के जो बच्चे हैं वहाँ से धीरे धीरे करके आ रहे हैं। वहाँ के जो सीएम हैं वो मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। लेकिन हमारे जो मुख्यमंत्री हैं श्री नीतीश कुमार जी, उनकी तरफ से कोई पहल नहीं दिख रही है।
तो ऐसा अगर ऐसे ही अगर चलता रहा तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। अगर मान लेते थोड़ी देर के लिए कि ये बात अगर इस लागू अगर मैं ये कहूँ कि ठीक है सिर्फ बिहार के बारे में बात नहीं करते हैं, बाकी जितने भी राज्य हैं, बहुत सारे राज्यों से बच्चे फंसे होंगे, मैं सभी को लेकर के बात कर रहा हूँ। मैं सीधे सीधे इतनी बात कहना चाह रहा हूँ कि जितने भी राज्य में राज्य के बच्चे वहाँ Kota में फंसे हुए हैं, जो वहाँ पढ़ने के लिए गए हुए हैं, तो उनको कोशिश की जाए लाने की। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो Lockdown किया गया ये गलत है, या ये जो सोशल डिस्टेंसिंग या लोगों को Lockdown करके मतलब एक दूसरे से मिलना जुलना नहीं है, बहुत मतलब सेपरेट रहना है, कांटेक्ट में नहीं आना है, तो ये कोई गलत नहीं है, मैंने मैं गलत नहीं कह सकता इस चीज़ को, ये बिल्कुल सही डिसीज़न है Government का। लेकिन एक बात और भी है कि बच्चों के कंडीशंस को भी देखने होंगे, और Lockdown का पीरियड का कोई फिक्स टाइम नहीं है कि कब ये ख़त्म होगा, एग्जैक्टली कोई नहीं जानता है। तो जब मैं ये कह रहा हूँ कि जब बाहर से दूसरे देश से Students आ सकते हैं, लोग आ सकते हैं, तो अपने ही देश में दूसरे राज्य में फंसे हुए बच्चे क्यों नहीं आ सकते, उनको लाने की कोशिश क्यों नहीं की जा सकती है? तो ये message मैं आप लोगों के थ्रू पहुंचाना चाहता हूँ राजस्थान के जो सीएम हैं अशोक गहलोत जी, जो कि जहाँ तक मुझे पता है वो बारहवें सीएम हैं वहाँ के, और उनके ख़ुद दो बच्चे हैं, तो उनको भी सोचनी चाहिए। और हमारे बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, जो कि बाईसवें मुख्यमंत्री I think हैं यहाँ के, तो उनके भी <laughs> उनका भी एक बेटा है, तो उनको भी सोचना चाहिए, जिनका नाम निशांत कुमार है। तो कभी उनको सोचना चाहिए अपने बच्चों को अपने सामने रख करके कि अगर उनके बच्चे होते उस जगह पे तो क्या करते हैं। और यहाँ तक बात भी आ रही है, ख़बर आ रही है कि जो एम एल एज़ हैं और जो एम पीज़ हैं, उन लोगों के बच्चे, जो नेता लोगों के बच्चे हैं, उन लोगों को लाने में जब सक्सेसफुल हैं, वो लोग ला चुके हैं, तो फिर आम आदमी के बच्चे क्यों नहीं? सबको तो एक बराबर देखना चाहिए ना। तो देखिए यहाँ पे बहुत ज़रूरी है, और मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे भी और कि ये वीडियो आगे तक पहुँचाएँ, ख़ास करके उन बच्चों तक पहुँचा दें। और मैं आग, अगली बात जो मेरी उन बच्चों के लिए है जो वहाँ फंसे हुए हैं, और मज़दूरों के लिए भी जो दूसरे शहर से प्लान करके प्लान वहाँ से आ रहे हैं खाने पीने की कमी होने की वजह से। तो मेरा मेरी एक रिक्वेस्ट है उन Students से, क्योंकि मैं खुद ही एक टीचर हूँ, मैं समझ सकता हूँ कि बच्चों के ऊपर, और मैं ख़ुद स्टूडेंट भी हूँ और टीचर भी हूँ, दोनों चीज़ हूँ। और मेरा काम ही है कि अभी Lockdown के टाइम में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो बच्चे इनकी पढ़ाई छूट रही है उनके लिए मैं वीडियोज़ बना रहा हूँ ऑनलाइन, ताकि वो पढ़ सकें। लेकिन अब बात एक्चुअली ऐसी हो गई है कि डिप्रेशन वाली बातें आने लगी हैं, तो ये बहुत ख़राब चीज़ होती है, और कहीं मुझे डर है कि कहीं ऐसी कोई ख़बरें ना आने लगे, अल्लाह ना करे। तो मेरा ये रिक्वेस्ट है उन बच्चों से जो जहाँ कहीं भी फंसे हुए हैं, अल्लाह के वास्ते ऐसा कोई काम ना करे जिसके वजह से आपके माँ बाप को पूरी ज़िंदगी तकलीफ़ उठानी पड़े।
ऐसा कुछ ना करें। ये सुसाइड वुसाइड या कोई भी गलत ख़्याल अगर आपके दिमाग में आता है कि भाग जाते हैं वहाँ से, निकल जाते हैं अपनी मर्ज़ी से, तो ऐसे में आप पुलिस कस्टडी में चले जाएंगे, बहुत परेशानी में घर के लोग पड़ जाएंगे। और अगर आप कुछ गलत कदम उठाते हैं तो आपकी पर हो सकता है आपकी फैमिली को पूरी ज़िंदगी उस चीज़ को झेलने झेलना पड़े, हो सकता है आपके ऊपर भी एक धब्बा लग जाए। अल्लाह के वास्ते ऐसा कुछ नहीं कीजिए, ठीक है। और अगला message, आपको जो करना है करिए, आपको पबजी खेलना है पबजी खेलिए। हालांकि मैं <laughs> गेम वेम के बहुत ख़िलाफ़ हूँ, गेम वेम खेलना बहुत टाइम पास होता है, मूवीज़ वगैरह, आपको जो करना है कीजिए, इंटरनेट चलाना है, वीडियोस देखने हैं, यूट्यूब देखने हैं, जो करना है कीजिए, मगर बस कुछ उल्टा पुल्टा नहीं करना आप लोगों को। बस थोड़ी देर सब्र कीजिए, इंशाअल्लाह आपके माँ बाप पूरी कोशिश में लगे हुए हैं अपने तौर पे कि आपको वहाँ से वापस लाएँ, ठीक है। तीसरी बात, जो तीसरा message है, पहला message तो था जो हमारे बिहार के सीएम और वहाँ के सीएम के लिए कि कोशिश करें बच्चों को वहाँ से लाने की, वरना कुछ गलत ना हो जाए। और दूसरा message बच्चों के लिए, और तीसरा message जो है वो गार्जियंस के लिए। गार्जियंस को अभी बिल्कुल ज़रूरी है कि उनके कॉन्टैक्ट्स में रहें, बार बार उनको कॉल करते रहें, वीडियो कॉलिंग करते रहें, उनको इंगेज रखें। आपके अगर मान के चलिए आपकी आ, बेटी है वहाँ पढ़ती है या बेटा पढ़ता है, तो उसको उनके दोस्तों को कहिए कि बार बार कॉल करते रहे, वीडियो कॉल करते रहें, Whatsapp पे चैटिंग करते रहें उनसे, उनको इंगेज रखें। और आपको भी चाहिए, गार्जियंस को भी चाहिए कि अगर वो इंटरनेट यूज़ कर दे तो उनको एक्स्ट्रा डेटा पैक्स डलवा करके दे दीजिए, ताकि वो उसमें दिन भर अपना लगे रहें, बस कुछ गलत ना हो। जान बचे तो लाखों पाए, वो कहावत है ना, तो बस वही बात है। अगर ज़िंदा रहेंगे, बचे रहेंगे, सही सलामत रहेंगे तो आगे बहुत कुछ पढ़ सकते हैं इंशाअल्लाह, कोई दिक्कत नहीं होगी। और एक साल अगर इंसान का, अगर ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ एक साल इंडिया के बच्चों का जा रहा है, पूरी दुनिया में Lockdown है, तो ऐसा तो नहीं है कि एक साल अगर बच्चा अगर एक कोर्स, और ऐसा भी तो कोई ऐलान नहीं किया गया है कि हाँ कोर्स का जो है डिग्री वगैरह नहीं दी जाएगी। जो बच्चे 10th में हैं उनको जो है वो उनका मिल जाएगा, उनको मार्क्स वगैरह अगर टाइम पे नहीं हुआ तो जो भी है, तो खैर वो बात की बात है, Government जो भी डिसीज़न लेगी इंशाअल्लाह अच्छी डिसीज़न लेगी। तो बच्चों को इंगेज रखना बहुत ज़रूरी है, आप उनको कॉल करते रहें, ठीक है। और देखिए हमारे जो नीतीश कुमार है सीएम, जब से वो सीएम बने हैं Students के लिए बहुत कुछ किया है उन्होंने, जो हकीकत है, रियलिटी है, चाहे वो साइकिल देने से लेकर के जो है बच्चों को जो स्कॉलरशिप वगैरह देते हैं, वो सब चीज़ें हैं, बहुत आसान हो गई है तब से पढ़ाई, जब से वो आए हैं। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाह रहा हूँ, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे ये बात बोलने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती कभी कि हाँ शेयर कीजिए, भेजिए, लेकिन आज मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी से, चैनल को Subscribe करें ना करें, आ, Like करें ना करें वीडियो, लेकिन शेयर ज़रूर कर दें और इस बात को आगे तक पहुँचाएँ। हो सकता है ये वीडियो आप मेरा जो है the message of allah के यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो, the father of technology के चैनल पर देख रहे हो। एक चैनल मैंने दुनियावी गर्ज़ मतलब बोले तो पढ़ाई लिखाई के लिए, बच्चों को पढ़ाने के लिए बनाया, और एक दीनदारी के लिए। अगर आप दुनिया और दीन दोनों को लेके चलना चाहते हैं, मतलब इल्म हासिल करना चाहते हैं इन दोनों चीज़ से, तो आप जुड़ सकते हैं। ठीक है, तो प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि जो है इस वीडियो को जहाँ तक हो सके, जितना हो सके फॉरवर्ड कर दें, और ताकि जो है कम से कम ये message अगर उन बच्चों तक भी अगर पहुँच जाए तो कुछ ऐसा वो गलत ना हो उनके साथ, और उनके माँ बाप भी थोड़ा सा दिमाग लगाएं कि बच्चों को कैसे इंगेज करना है। Government का फ़ैसला तो मुझे उतनी उम्मीद नहीं है, जो हकीकत है, रियलिटी है, क्योंकि ये मजबूरी है सबकी, कोई जानबूझ के भी ऐसा नहीं कर रहा है कि अगर एक दूसरे से दूर नहीं रखा जाए, अगर मतलब अगर एक शहर से दूसरे शहर लोग आते जाते भी रहे अगर, तो ये हो सकता है कंटामिनेशन फैल सकता है। लेकिन एक तरीका है इसका जिससे बचा जा सकता है, वो ये है कि अगर मान के चलिए वहाँ से उनको लाया भी जाता, ला देते हैं, तो लाने के बाद उनको क्वारंटीन कर दीजिए, उनको उन्हीं के अपने ही घर में पहले तो टेस्ट कर लीजिए लाने से पहले, और उसके बाद उनको उन्हीं के घर में अगर टेस्ट अगर पॉजिटिव आए तब तो हॉस्पिटल चले जाएंगे, और नहीं आए, अल्लाह करे कि नहीं आए, तो उनको उन्हीं के घर में क्वारंटीन कर दें चौदह पंद्रह दिन बीस दिन जब तक के लिए, पता चल जाएगा तब तक कि उनको कोरोना है या नहीं है, तब तक वो किसी के कांटेक्ट में भी नहीं आएंगे। तो ये तरीका भी है, देखिए किसी चीज़ का तरीका ढूंढना होता है, ऐसे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए, प्रॉब्लम को बड़ा दिखा करके किसी भी चीज़ से मतलब बिल्कुल हाथ नहीं झाड़ लेना चाहिए पूरी तरह से। तो एक कोशिश मेरे तरफ से है और एक कोशिश आप अपनी तरफ से कीजिए कि कुछ हो सके। ठीक है, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मग़फ़िरतुहू। आप सभी को पर अल्लाह की सलामती और रहमत व बरकत नाज़िल।
रहीम। अल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। हुव खालिकुना व राज़िकुना व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। Allah is Ghafoor, Allah is Rahim. Allah.